नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा फाइन ऑर्गेनिक इंडस्ट्रीज लिमिटेड के बारे में। देखिए, फाइन ऑर्गेनिक बेसिकली देखा है तो केमिकल सेक्टर से बिलोंग करने वाला कंपनी है और इस कंपनी के ऊपर आ, कुछ अपडेट के बारे में बताऊंगा क्योंकि फाइन ऑर्गेनिक बहुत दिनों से आ, एक आ, एक लोअर साइड में काम कर रहा है, मतलब जो 52 वीक का लो है उस सिचुएशन के ऊपर काम कर रहा है। तो ऐसे करेक्शन क्यों हुआ, उसके पीछे कोई खराब रीज़न नहीं है क्योंकि कंपनी में कोई खराब सिचुएशन नहीं है। अगर ध्यान से देखेंगे कंपनी का वैल्यूएशन जो है वो सस्ते में ही है, इंडस्ट्रीज पी से कम है और आर ओ सी आर ओ ई के बारे में बात करना ही आ, सही नहीं होगा क्योंकि कंपनी बेस्ट तरीके से पोजीशन बना रहा है। कंपनी जीरो डेप कंपनी है, इनकम भी हो रहा है, तो इतने सारे पॉइंट्स ठीक ठाक है, तो कंपनी में प्रॉब्लम क्या है? आ, आ, और और उसके साथ बात करूँ तो कंपनी का जो क्वार्टर रिजल्ट है वो देखेंगे, कंपनी का सेल्स का ग्रोथ वो किस तरीके से यहाँ पे सेल्स का ग्रोथ बढ़ता हुआ देखने को मिले। तो अलग लेवल का यहाँ पे सेल्स का ग्रोथ देखिए और यहाँ पे देखिए सेल्स का ग्रोथ किस तरीके से बढ़ रहे थे, 300 से 460, 760, अभी कितना हुआ 488, मतलब सेल्स का ग्रोथ यहाँ पे कम हो गया। तो कम क्यों हुआ? क्या कंपनी के अंदर कुछ गड़बड़ी चल रहा है? बिल्कुल नहीं। देखिए दो तरीके से प्रॉब्लम होते हैं, एक इंटरनल प्रॉब्लम और दूसरा एक्सटर्नल प्रॉब्लम। अगर कंपनी के इंटरनल प्रॉब्लम है तो बहुत बड़ा खतरा है, अगर एक्सटर्नल प्रॉब्लम है तो कोई बात नहीं, क्योंकि पूरा का पूरा सेक्टर में प्रॉब्लम है तो उसके चलते ही कंपनी के ऊपर करेक्शन हो रहा है। तो आज करेक्शन हो रहा है, कल सेक्टर फिर से जर्नी स्टार्ट करेंगे तो इस कंपनी भी खड़ा हो जाएगा, क्योंकि कंपनी का परफॉर्मेंस कोई खराब नहीं हो रहा है, कंपनी का परफॉर्मेंस तो ठीक ठाक है, तो उस हिसाब से कंपनी का आगे बढ़ने का एक पोटेंशियल है। बाकी देखिए कंपनी के ऊपर जो कैश फ्लो है उसके बारे में बात करूँ तो कैश फ्लो के देखेंगे तो कंपनी के कैश फ्लो हमेशा पॉजिटिव देखे रहेगा और इस बार कंपनी का बेस्ट तरीके से कैश फ्लो देखने को मिलेगा। और एक एक मज़ेदार बात आपको बता दूं, कंपनी इस खराब टाइम में भी खुद के बिजनेस के ऊपर अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट भी किए जा रहा है। तो कौन कंपनी करते हैं जो कंपनी के ऊपर सेल्स डाउन हो चुके हैं, क्या उस टाइम में भी इन्वेस्ट करना सही होगा? हाँ, वही कंपनी करते हैं जिसका मैनेजमेंट स्ट्रांग है, जिसका बिजनेस स्ट्रांग है। तो बाकी एज ए इन्वेस्टर अगर मैं इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो आप देख सकते हैं एफ एस ने भी माल क्वांटिटी क्वांटिटी कंटिन्यू कर रहा है और F S sorry mutual fund खुद के क्वांटिटी को कंटिन्यू कर रहा है और एफ एस के पास जो सात परसेंट होल्डिंग था बीच में कम होकर तीन परसेंट हो चुके थे, साढ़े तीन परसेंट, अभी वो बढ़ के साढ़े चार परसेंट हो चुके हैं। मतलब कंपनी के ऊपर एक बेस्ट तरीके से कंपनी के ऊपर एक प्रॉफिटेबिलिटी मेंटेन हो रहा है, अभी सेल्स भी मेंटेन हो रहा है। अभी देखिए कंपनी का और कंपनी के ऊपर इन्वेस्टर इसलिए टिके हुए हैं क्योंकि प्रोमोटर इसके ऊपर एक भी माल नहीं बेचा। और एक एक इंपॉर्टेंस पॉइंट और भी यहाँ पे एडिंग करूँगा, वो है इस कंपनी के ऊपर म्यूचुअल फंड ने देखिए कोई भी क्वांटिटी यहाँ पे बाई नहीं किया। लास्ट कुछ क्वांटिटी, लास्ट कुछ क्वार्टर्स में, लास्ट लास्ट कुछ मंथ्स में कंटिन्यूसली सेल अप किया और इसी सेल अप के कारण कंपनी के ऊपर एक प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिला। बाकी आप देख सकते हैं कंपनी के ऊपर जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न है उसके बारे में बात करूँ तो फाइनली यहाँ पे पैटर्न्स तो बहुत सारे बन रहे थे मगर पैटर्न कंफर्म नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे शोल्डर कम हेड कम शोल्डर बना था और उसको ब्रेक नहीं कर पाए और नीचे आ गया और फिर से देखिए यहाँ पे से भी नीचे आया। तो मतलब एक एक सिचुएशन जो है वो एक प्रेशराइज सिचुएशन है, वो लगातार एक गिरावट का माहौल है। इस माहौल से कंपनी नीचे गिरा है, नीचे आने का चांसेस यहाँ पे देखने को मिला है। बाकी अभी इस कंपनी के ऊपर आपके क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करना। फिलहाल के लिए मेरा कोई भी ट्रेड नहीं है, जब कोई ट्रेड बनेगा मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है computer age management services. Computer age management services जिसका नाम है कैम्स। तो कैम्स के बारे में बात करूँ तो कैम्स बेसिकली देखा है तो एक आ, अच्छे कंपनी है और इस कंपनी को मैं अच्छे कंपनी इसलिए बताता हूँ कि ये कैम्स एक एक मोनोपोली जैसा बिजनेस एंजॉय करता है क्योंकि जो म्यूचुअल फंड का ट्रांसफ़र एजेंसी है वो इसी के पास है। क्योंकि कोई भी व्यक्ति अगर म्यूचुअल फंड कर रहा है तो उसको म्यूचुअल फंड बाय और सेल करना होगा। तो ये जो बाय सेल का जो ट्रांजेक्शन है उसको कौन कंप्लीट करते हैं, वो कंप्लीट करते हैं कैम्स। मतलब उसको सिक्योरली मेंटेन करता है कौन, कैम्स। तो इसका जो ट्रांसफर एजेंसी है उसी एजेंसी का काम करते हैं, तो जिसमें एक आ, अच्छा खासा परसेंटेज मार्केट शेयर इसी के पास है। तो कैम्स के ऊपर जो लोग मुझे कमेंट्स करके बताया कि इस कंपनी बेकार है, उसके लिए बता दूं कि ये देखिए आप ऑब्वियसली आपके बात गलत है मैं ये नहीं कहूँगा क्योंकि हर किसी का अलग अलग ओपिनियन होता है। मैं मेरे हिसाब से रिसर्च करता हूँ, आप आपके हिसाब से रिसर्च करके काम करिए। मैं आपको गलत साबित नहीं करूँगा क्योंकि आ, आपके पॉइंट ऑफ व्यू से शायद कुछ अलग अपने देखे होंगे। तो प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करूँगा हमेशा हर व्यक्ति को खुद के ओपिनियन के हिसाब से काम करना चाहिए। हाँ, हर जगह से जितना सीखने को मिले आप सीख लीजिए, चाहे मेरे वीडियो देखकर हो चाहे दूसरे किसी का वीडियो देखकर हो। आप देखकर काम डायरेक्टली मत कर लेना, आप देखकर खुद की रिसर्च जरूर करना कि हाँ सही में जो व्यक्ति आपको इतने सारे बात आपके साथ शेयर किया है क्या वो सही है। अगर सही है तो काम करिए, अगर गलत है तो छोड़ दीजिए उसको। तो देखिए कंपनी के ऊपर जो डेप्थ है वो ना के बराबर है और कंपनी का इनकम भी बेस्ट है। अभी इस बार कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट जो आने वाला है वो कंपनी इस बार अच्छा खासा रिजल्ट पब्लिश करने वाला है क्योंकि कंपनी के जो सेल्स है वो लगातार बढ़ते चले गए हैं और इस बार कंपनी का सेल हजार करोड़ तक देखने को मिला। सेल्स हजार करोड़ के आसपास है। एक्सपेंस को मिटाने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट जो है करीबन करीबन 300 करोड़ के आसपास देखने को मिला। तो कंपनी का नेट प्रॉफिट इस बार भी बेस्ट तरीके से देखने को मिला है, जिसके चलते कंपनी के ऊपर एक पॉजिटिवली कंपनी का नेट प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ होना हो, होता हुआ देखने को मिलेगा। तो मैं जरूर कहूँगा इस कंपनी के ऊपर एक बेस्ट तरीके से सिचुएशन बनता हुआ देखने को मिलेगा।
अपकमिंग टाइम्स में। और कंपनी के ऊपर चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ, देखिए कंपनी के ऊपर क्या बना, एक पैटर्न क्रिएट हुआ, वो पैटर्न कुछ इस तरीके से बना, पहले शोल्डर बना, उसके बाद हेड बना, उसके बाद शोल्डर बना। तो फाइनली मैंने कब ट्रेड लिया, मैंने ट्रेड लिया कुछ इस लेवल में, जब यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ था, जब रिटेस्ट किया तब मैंने यहाँ पे ट्रेड लिया। और मुझे लगता है यहाँ से धीरे धीरे करके ऊपर जाएगा, क्योंकि इसका स्ट्रांगली जो एक रेजिस्टेंस है उस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है, तो यहाँ से वो ऊपर जाने का कोशिश करेंगे। अगर ऊपर गए तो कहाँ तक जाएगा, वो 3800 लेवल तक जाने का कोशिश करेंगे। और मज़ेदार बात यही है कि इसका जो लाइफ टाइम हाई है उसी लाइफ टाइम हाई के नीचे कंपनी का टारगेट बना है 31% का, तो हायर पॉसिबिलिटी है इस लेवल तक जाकर वो दम लेंगे। तो देखिए इसमें कोई 100% श्योरिटी होता नहीं है। मैं इतने सालों से काम कर रहा हूँ तो इतने सालों का मेरा एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और ऐसे कोई भी मार्केट में 100% कोई गारंटी नहीं है। कोई भी अगर 100% गारंटी दे रहा है तो मेरे हिसाब से वो बेकार बात बता रहा है, क्योंकि यहाँ पे स्टॉप लॉस भी लेना पड़ता है, यहाँ पे आपको सारे रिस्क को मैनेज करके काम करना पड़ता है। तो प्लीज़ आपके रिस्क को मैनेज करके ही आप काम करना। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है ईजी टी प्लानर। और एक कंपनी है जिसके पास, जिसके ऊपर मेरा ट्रेड है। ऑब्वियसली मेरे स्टेट में लॉसेस चल रहा है, क्योंकि मुझे बहुत सारे दोस्त कमेंट्स भी करते हैं, सर आप तो हमेशा आपका प्रॉफिट ही, प्रॉफिट जिसके ऊपर हो रहा है वो ही दिखाते रहते हैं, क्या आपको कभी लॉस नहीं हुआ? हाँ बिल्कुल, लॉसेस भी चलता रहता है। इस कंपनी के ऊपर मेरा लॉस चल रहा है, वो कहाँ पे लॉस चल रहा है चलो मैं आपको, आपको दिखा भी देता हूँ, तो और भी आपको आसानी हो जाएगा समझने में क्यों लॉस चल रहा है और किस बेसिस में चल रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ। हाँ मैंने लॉस बुक नहीं किया क्योंकि मुझे लॉस बुक नहीं करना आता है, क्योंकि मैं हमेशा अच्छे कंपनी के ऊपर ट्रेड लेने के बाद मैं कंटिन्यू जरूर करता हूँ। यहाँ पे क्या पैटर्न बना था, shoulder cum head cum shoulder बना। फाइनली जब ब्रेकआउट हुआ, रिटेस्ट किया, तब मैंने इस जगह पे एंट्री लिया। एंट्री लेने के बाद करेक्शन हुआ और देखिए कंपनी इतना लॉसेस दे रहा था, फिर से रिकवरी किया। तो मुझे लगता है कि इस कंपनी के ऊपर टाइम लगेगा इस लेवल तक जाने का, सिक्सटी रुपीज़ तक जाने के लिए। सिक्सटी रुपीज़ तक अगर गए तो ट्वेंटी थ्री परसेंट के आसपास टारगेट मिलेगा। अगर एक साल के अंदर में मिले तो भी मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैं कोई इंटरडे ट्रेडर नहीं है कि मुझे हर दिन दो तीन चार परसेंट रिटर्न चाहिए, ऐसे आ, होता नहीं है। ऐसे अगर होता है तो वह अलग बात है। मुझे तो एक साल में अगर पंद्रह से बीस परसेंट के ऊपर रिटर्न मिले तो ही काफ़ी है। तो ऑब्वियसली बीस परसेंट के ऊपर रिटर्न तो मिल ही जाता है, क्योंकि जिस तरीके से ट्रेड आ, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, आप खुद ही उसको कैलकुलेशन करके एक बार रिसर्च करके देखना आपको किस तरीके से आ, अच्छा खासा एक रिटर्न जनरेट होते हैं। तो हमेशा रिस्क को मैनेज करके आपको काम करना होगा और आपको हमेशा एनालिसिस करके काम करना होगा। ऐसे नहीं कि ब्लाइंडली किसी कंपनी के ऊपर टूट पड़ेंगे तो वो बहुत बड़ा रिस्क जोन हो जाएगा। तो अभी देखिए ईजी टी प्लानर के ऊपर सबसे पहले जो इंपॉर्टेंस पॉइंट दिखाऊंगा, देखिए प्रोमोटर के पास जो 74% होल्डिंग है उनमें से प्रोमोटर के पास जो प्लेजिंग था, एक चीज़ को नोटिस करना, पिछले बार जो प्लेजिंग था 51%, वो सॉरी प्लेजिंग नहीं, जो लॉकिंग था शेयर का वो 51% था, इस बार वो लॉकिंग को हटा दिया गया। मतलब लॉकिंग का जो पीरियड है वो टोटली खत्म कर दिया गया। और लॉकिंग पीरियड खत्म होने के बाद इस कंपनी के ऊपर अभी प्रोमोटर खुद के होल्डिंग को बेच, बेच पाएंगे।
तो यहाँ पे क्वेश्चन ये है, क्या प्रमोटर खुद को होल्डिंग को बेचेंगे? तो मुझे नहीं लगता प्रमोटर खुद को होल्डिंग को बेचेंगे, क्योंकि कंपनी का जो फ्यूचर विजन है वो बहुत क्लियर है और अपकमिंग टाइम्स में इस तरीके से प्लेटफॉर्म बहुत तेज़ी से ग्रोथ करने वाला है। क्योंकि प्लेटफॉर्म का ग्रोथ होने का चांसेस इसीलिए है क्योंकि आप एक चीज़ को नोटिस करना, आज आप घर बैठे टिकट बुक कर सकते हैं, घर बैठे होटल, बस, ट्रेन, फ्लाइट्स, हर कोई चीज़ बुक कर सकते हैं। तो जो प्लेटफॉर्म आपको सस्ते दामों में सारे टिकट्स बुक कराएंगे उसी प्लेटफॉर्म के ऊपर आप तो खरीदारी करने वाले हैं। तो उसी बेसिस में देखा जाए तो इस कंपनी के बारे ऊपर इसी तरीके से सिचुएशन के बेसिस में कंपनी के ऊपर अच्छा खासा एक ग्रोथ देखने को मिल सकता है। बाकी इस कंपनी के ऊपर मैं एक ही बात कहूँगा, कंपनी का रिजल्ट हमेशा सही हुआ है, अच्छा देखने को मिलेगा और इस बार भी कंपनी के रिजल्ट अच्छा खासा चांसेस है, क्योंकि साल भर में देखा है तो 147 से 167 करोड़ तक देखने को मिला है। मतलब बेस्ट तरीके से यहाँ पे, अ, कंपनी का परफॉर्मेंस देखने को मिला है और उसी हिसाब से कंपनी में एक बेस्ट तरीके से सिचुएशन बनता हुआ देखने को मिलेगा। तो बाकी आपकी क्या ओपिनियन है इस कंपनी के ऊपर जरूर मुझे कमेंट्स करना और इस, इस वीडियो में कुछ नया जानकारी मिला है तो जरूर मुझे, अ, एक लाइक जरूर कर देना। और नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है टाटा मोटर्स, जो टाटा ग्रुप की एक बेस्ट कंपनी है। और टाटा मोटर्स के बारे में एक बात मैं जरूर कहूँगा कि टाटा मोटर्स के ऊपर एक चीज़ को नोटिस करना, कंपनी के ऊपर जो बैलेंस शीट है, अ, उसके ऊपर जाकर आप कॉर्पोरेट एक्शन में जाएंगे तो यहाँ पे SPLIT दिखेगा। तो कंपनी देखिए 2011 में कंपनी फर्स्ट SPLIT लेके आए थे और कंपनी, अ, एक के बदले 5 शेयर दिया था और अभी कंपनी एक के बदले 5 शेयर देने के बाद कंपनी का फेस वैल्यू 2 रुपया बन चुके हैं, जो 10 रुपया था। अब इस 2 रुपये को फिर से कंपनी SPLIT करने वाला है और इस बार एक के बदले 2 शेयर देने वाला है, क्योंकि फेस वैल्यू 1 करने वाला है। तो इसका अपडेट जल्द से जल्द आने वाला है, कंपनी के रिजल्ट के बाद ही कंपनी इस तरीके से अपडेट पब्लिश करने वाले है, तो जिसके लिए आपको थोड़ा सा, अ, इंतजार करना पड़ेगा इस अपडेट पाने के लिए। और जो लोग टाटा मोटर्स के ऊपर निवेश करके रखे हैं तो उसके लिए गुड न्यूज़ है, तो इसके लिए इंतजार करना, जब न्यूज़ आएगा तो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो वीडियो में जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। और हाँ, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ, तो इस वीडियो को एजुकेशन पर्पस में लेना और सारे चीज़ों को समझ कर सीख कर काम करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।